Hello everyone, welcome to the exam time. So यार ये है हमारा मैक्रो इकोनॉमिक्स का एक नया टॉपिक जो कि हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, वो है money and banking. Basically CUET exams में जो भी बच्चे जिन्होंने इकोनॉमिक्स डोमेन ले रखा है उनके इकोनॉमिक्स में एक मैक्रो इकोनॉमिक्स टॉपिक है और उसके अंदर एक सब टॉपिक है MONEY AND BANKING, जिसको कि आज हम लोग कवर अप करने वाले हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें विजिबल होगी, सॉरी इस साइड सारी चीज़ें यहाँ पे विजिबल होगी। सो लेक्चर को बहुत ही ध्यान से देखते जाना, अगर तुम्हारे कोई भी डाउट्स रह जाते हैं तो इस दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट करके सारे डाउट्स भी तुम अपने क्लियर कर सकते हो। सो बिना टाइम वेस्ट किए अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। मैं लेकर चलता हूँ तुम्हें स्क्रीन पे। ये रहा हमारा MONEY AND BANKING। मैं एक बार ही चेक कर लेता हूँ कि मेरी ऑडियो और वीडियो ये सारी चीज़ें तुम्हें विजिबल हैं या नहीं है विजिबल। ठीक है, just wait for a minute, मैं एनोटेट करके यहाँ पे देख ले रहा हूँ। चलो ये चीज़ सही है, ऑडियो भी आ रही है और मेरे वीडियो भी तुम तक पहुँच पा रही है। स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखो यार, सबसे पहले मैं तुम्हें इकोनॉमिक्स डोमेन की अगर बात करूँ, उसमें जो हमारा चैप्टर है that is MONEY AND BANKING, उसमें क्या हमें पढ़ना है बेसिकली। तो सबसे पहले हमें देखना है मनी के बारे में, देखना है मनी का मतलब क्या होता है, कैसे मनी इवॉल्व हुआ और उसके कुछ बेसिक फंक्शंस होते हैं जिसको कि हम लोग कवर अप करने वाले हैं। आसान भाषा में कहूँ तो मनी क्या होता है, मनी से पहले बार्टर सिस्टम हुआ करता था, उसके बारे में जान लेंगे, मनी के कुछ फंक्शंस होते हैं उसको सीख लेंगे। फिर अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट टॉपिक की जो कि है central bank, for example RBI India की जो सेंट्रल बैंक है, इसके क्या फंक्शंस होते हैं, इसके क्या रोल होते हैं हमारे इंडिया में, हमारे इंडियन इकोनॉमी में, उसको समझेंगे। साथ ही साथ इसके कुछ फंक्शंस को भी देखते हुए चलेंगे। फिर बात करने वाले हैं हम अपने commercial bank, that is SBI, PNB, मतलब other than the central bank, उसके मीनिंग्स को समझेंगे और उसके फंक्शंस को समझेंगे और यहीं पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा EXAMTYM application के बारे में, जिसे कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया और वहां से वेरियस कोर्सेज को आप एक्सेस कर सकते हो स्टोर सेक्शन के अंदर। साथ ही साथ various free study material, lectures, notes, live classes enjoy कर सकते हो। सो जाकर डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करो और कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पे कॉन्टैक्ट करो। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे समझेंगे बेसिकली बार्टर सिस्टम होता क्या है। मीन्स uh, हम यहाँ पे मनी बैंकिंग को समझने से पहले, मनी को समझने से पहले बार्टर सिस्टम को समझेंगे। It means money के आने से पहले कैसे मार्केट में लेन देन होता था, जानना जरूरी हो जाता है। यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, what is barter system, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता है। इस इमेज से यहाँ पे हम समझेंगे, यहाँ पे तुम्हें देखने को मिल रहा है एक भेड़ है और यहाँ पे चावल है, ठीक है। तो यहाँ पे एनिमल के बदले क्या एक्सचेंज किया जा रहा है, चावल एक्सचेंज किया जा रहा है। अगर और आसान भाषा में तुम्हें मैं समझाने की कोशिश करूं तो उस वक्त पे क्या हुआ करता था सोच कर देखना, गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज होते थे। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास ये मोबाइल फोन है तो इस मोबाइल फोन के बदले मैंने माउस एक्सचेंज कर लिया। अब तुम माइंड में तुम्हारे क्वेश्चन आएगा कि भैया जब उस वक्त वो वक्त इतना ही पीछे था तो क्या उस वक्त माउस और मोबाइल फ़ोन हुआ करता था? या जस्ट मैं तुम्हें यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ, just example hypothetical situation create कर रहा हूँ, मान लो कि हुआ करता था, या फिर चलो तुम हटा दो, आ, मेरे पास एक घोड़ा है, ठीक है, मैंने एक हॉर्स रखा हुआ है और तुम्हारे पास दस के जी चावल है। मैं अपने घोड़े को तुम्हारे पास लेकर जाता हूँ, बोलता हूँ भाई साहब आप ये घोड़े को रख लो और अपने दस के जी चावल मुझे दे दो। That is barter system. यहाँ पे गुड्स के बदले गुड्स को एक्सचेंज किया जा रहा है, यहाँ पे मनी का रोल नहीं हुआ करता था क्योंकि उस वक्त मनी का इवोल्यूशन हुआ ही नहीं था। तो बार्टर सिस्टम क्या है? It is a system in which goods are exchange for goods. For example wheat में भी एक्सचेंज फॉर क्लोथ। वीट किसके बदले एक्सचेंज हो सकता है? कपड़े के बदले। घर किसके बदले एक्सचेंज हो सकता है? घोड़े के बदले, ठीक है, हॉर्स। फिर टीचर को यहाँ पे पैसे की जगह वीट या फिर राइस पे कर दिया जाता था। इस सिचुएशन में, इस वक्त के सिनेरियो में यहाँ पे टीचर्स को फी पे करते हैं, ठीक है, उनके सर्विस के लिए, लेकिन उस वक्त चावल और गेहूँ पे कर दिया जाता था। तो यहाँ पे क्या होता था, गुड्स के बदले गुड्स मिलता था, सर्विसेज के बदले गुड्स दे दिया जाता था। तो इस टाइप के इकोनॉमी को नाम दिया गया सी टू सी इकोनॉमी, जहाँ पे कमोडिटी के बदले कमोडिटी ही एक्सचेंज होता हो, that is C to C economy और we can say that barter economy. समझ रहे हो बातों को? तो C to C economy is commodity to commodity exchange economy. अब यहाँ पे सी के बदले क्या है? कमोडिटी, और दूसरे सी के बदले क्या है? क्या है? कमोडिटी है। तो अल्टीमेट समराइज अगर करूँ तो बार्टर सिस्टम क्या है? वैसी इकोनॉमी या वैसा सिस्टम जहाँ पे गुड्स के बदले गुड्स एक्सचेंज होता हो। बात खत्म। चलो अब यहाँ पे बार्टर सिस्टम के कुछ डिफिकल्टीज हो जाते थे। सोच कर तुम देखना, जैसा कि मैंने तुम्हें एग्जांपल दिया यहाँ पे कि मुझे मेरे मुझे मेरे पास घोड़ा रखा हुआ है, एक घोड़ा मैंने पाला हुआ है और तुम्हारे पास दस केजी चावल है। मैं तुम्हारे पास घोड़े को लेकर जा रहा हूँ और तुमसे चावल मांग ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी रिक्वायरमेंट है चावल, मुझे चावल की नीड है। क्या तुम्हें घोड़े की जरूरत है? क्या तुम्हें घोड़े की कोई नीड है उस सिचुएशन में? मुझे तो चावल यार चाहिए, मुझे खाना है, बस बात खत्म। इसीलिए मैं तुम्हें अपने घोड़े को दे रहा हूँ और उसके बदले तुमसे चावल ले रहा हूँ। क्या एक्चुअल में तुम्हें घोड़े की नीड है? The answer is no. हो सकता है कि तुम्हें नीड हो, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि तुम्हें कोई जरूरत ही ना हो उस गुड्स की जो कि तुम्हें इन एक्सचेंज मिल रहा हो, ठीक है। तो इसको बेसिकली क्या बोलते हैं? डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट। जरूरी नहीं है जो चीज जिसको चाहिए, जिस वक्त जो उसे मिल रहा हो वो उस वक्त उसकी जरूरत हो। आसान भाषा में कहूं तो जिस चीज की तुम्हें जरूरत हो, जरूरी नहीं है कि वो तुम्हें मिल ही जाए, या फिर जो चीज तुम्हें मिल रहा हो उस वक्त पे उसकी तुम्हें जरूरत हो, ऐसा भी हो सकता है। तो lack of double coincidence of want में क्या है? Barter is possible only if goods produced by two persons are needed by each other. वैसे गुड्स जो तुम्हें चाहिए वो मेरे पास है और जो मुझे चाहिए वो तुम्हारे पास है, तभी बार्टर पॉसिबल हो पाएगा। अदरवाइज तुम बोलोगे यार मुझे घोड़े की जरूरत ही नहीं है तो मैं क्यों तुम्हें घोड़े लूं, तुम्हारे घोड़े को लूं और उसके बदले दस केजी चावल दूं।
ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो बार्टर का होना, बार्टर होगा कब? जब डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स हो, मतलब दोनों को क्या चाहिए, दोनों की क्या वांट हो, वो सेटिस्फाई हो रही हो, तब जाकर बार्टर सिस्टम पॉसिबल हो पाता है। और ये चीज कहीं ना कहीं लैक था इस सिस्टम में। अब ऐसा तो है नहीं कि मुझे चाहिए जूते, ठीक है, मुझे चाहिए जूते और तुम मुझे उसके बदले दो केजी चावल दे रहे हो, तो ये थोड़ी ना है, कोई सेंस बनता है इस बात का। मुझे तो जूते चाहिए, मैं चावल लेके क्या करूं। Double coincidence of wants means that good in possession of two different persons must be useful. Double coincidence of want का क्या मतलब होता है? तुम्हें एक्चुअल में उसकी नीड हो, तुम्हारे लिए उसका कुछ ना कुछ यूजफुलनेस निकलना चाहिए। यार गोरे पाल के क्या करोगे, तुम्हें अल्टीमेटली उसे खिलाना होगा। अगर तुम्हारा उससे कोई नीड जरूरत होगा ही नहीं, उसका उसकी कोई तुम्हें जरूरत है ही नहीं। हाँ, अगर तुम्हारी शौक है तो अलग बात है, लेकिन अगर कोई जरूरत है ही नहीं तो तुम क्यों लोगे? तो that is double coincidence of want. Next situation यहाँ पे क्रिएट आता है, नेक्स्ट डिफिकल्टी तुम कह लो लैक ऑफ डिविजिबिलिटी। अब मान लो मेरे पास एक कार है, चलो कार की जगह मैंने बस बना दिया, मेरे पास एक बस है, ठीक है, और तुम्हारे पास क्या रखा हुआ है, एक घर रखा हुआ है, एक घर है तुम्हारे पास। तो मैं अगर बोलूं कि तुम मेरे बस को ले लो और उसके बदले तुम मुझे अपने घर को दे दो, ठीक है, मान लिया हो रहा है, पॉसिबल है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि घर की वैल्यू ज़्यादा हो, घर की वैल्यू ज़्यादा हो और तुम्हारे बस का वैल्यू कम हो, तो क्या ऐसा करोगे आधा हिस्सा घर का दे दोगे, या फिर बस की वैल्यू ज़्यादा हो तो तुम कहोगे यार आधा बस ले जाओ आधा बस रहने दो। तो यहाँ पे डिविजिबिलिटी की दिक्कत हो जाती है, बस को दो हिस्सों में बांट के तो नहीं ना दे दोगे। जैसे कि for example a car is to be exchange for a scooter, तो यहाँ पे कार वाले को नुकसान हो जाएगा, तो ये डिविजिबल नहीं हो पा रहा है ना, यहाँ पे डिविजिबिलिटी नहीं है। That can then car can not be divided. Similarly animals को तुम छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते हो, छोटे छोटे वैल्यूएबल डिविजिबल पार्ट्स में तुम डिवाइड नहीं कर सकते हो। तो लैक ऑफ डिविजिबिलिटी भी एक डिफिकल्टी में आ जाती है। Next one is difficulty in storing wealth. तुमने मेरे से दस के जी चावल खरीद लिया, क्या उस दस के जी चावल को तुम स्टोर कर सकते हो फॉर फ्यूचर कंडीशंस कि फ्यूचर में तुम्हें नीड होगी? हो सकता है वो खराब हो जाए, या दस के जी तुम्हारे पास आटा है, हो सकता है फ्यूचर में वो जाकर खराब हो जाए। तो it is very difficult to store wealth for the future, क्योंकि मैक्सिमम जो गुड्स होते थे जैसे कि वीट्स, राइस, कैटल्स, एटीसी, ये डिटोरिएट हो जाते थे with the passage of time. जैसे जैसे समय बीतती जाती थी तुम्हारे चावल खराब हो जाएंगे, तुम्हारे गेहूं खराब हो जाएंगे, आ, तुम कह लो तुम्हारे जानवर जो होंगे, तुम्हारे एनिमल्स जो होंगे वो कहीं ना कहीं ओल्ड होते जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या है, इनको स्टोर करना पॉसिबल नहीं हो पाता था। Further the transfer of goods from one place to another place, एक, एक जगह से दूसरे जगह पे उसको ट्रांसफर करने में भी ह्यूज ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इन्वॉल्व होती थी। अगर तुम्हारे पास कोई भी जानवर है, ठीक है, कैटल है तुम्हारे पास कोई भी, तो उसको तुम्हें भेजने के लिए कहीं ना कहीं एक ट्रक करना होगा और उस ट्रक का जो कॉस्ट निकल कर आएगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, वो ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चीज़ दिक-, दिक्कत क्रिएट कर, क्रिएट करती थी, difficulty in storing wealth.
और ट्रांसफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, जैसे कि हाउस को ट्रांसफर करना, दैट इज नॉट पॉसिबल। एक लैंड को ट्रांसफॉर्म एक, एक लैंड को ट्रांसपोर्ट करना to the different city is not possible. तो ये क्या थी डिफिकल्टी यहाँ पे होती थी वेल्थ को स्टोर करने में, क्योंकि एक कॉमन मेजर वैल्यू उस वक्त नहीं हुआ करता था, दैट इज मनी। तो absence of common measure of value, जिसे तुम मेजर कर पाओ कि एक एनिमल की वैल्यू क्या है, या फिर एक घर की वैल्यू क्या है, या फिर 10 केजी राइस की वैल्यू क्या है। तो यहाँ पे एक मेजर वैल्यू नहीं है जिससे कि तुम चीज़ों को मेजर कर पाओ, ठीक है, कि कैसे हम यहाँ पे मेजर कर पाएंगे 10 केजी चावल की क्या एक्चुअल में वैल्यू निकल निकल कर आएगी और किस प्रोडक्ट से या किस कमोडिटी से हम उसे एक्सचेंज कर पाएंगे। तो ये क्या था, कॉमन मेजर वैल्यू नहीं हुआ करता था। लेकिन फिलहाल के टाइम पे क्या है हमारे, हमारे पास कॉमन मेजर वैल्यू। तुम यहाँ पे वैल्यू डिनोट कर पाते हो कि इस माइक की वैल्यू क्या होगी, 2500, 3000, 4000, इस पेन की वैल्यू क्या होगी, 3000, 2500, इस माउस की वैल्यू क्या होगी, इस मोबाइल फोन की क्या वैल्यू होगी। दैट इज एक मेजर ऑफ वैल्यू है जो कि है मनी, और उस वक्त ये चीज नहीं था। तो ये चार डिफिकल्टी जो कि मैंने तुम्हें बताया, ये काइंड ऑफ फेस करने को वहां पे मिलता था उस वक्त पे, ठीक है। आई होप चीजें तुम्हें समझ में आई होगी। यहां तक अगर तुम्हें चीजें समझ आ गई हो तो वीडियो को थम्स अप कर दो, और जो भी नोट्स मैं तुम्हें बताता जा रहा हूँ तुम्हारे ऐप में तो देखने को मिल ही जाएगा, और स्क्रीनशॉट्स भी यार ले सकते हो, ठीक है। चलो नोट कर लो, अभी मैं थोड़ा सा स्लाइड तुम्हें एक बार दिला दिखा दे रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो। चलो आई होप तुमने सारे स्क्रीनशॉट्स ले लिए होंगे। अब हम लोग यहाँ पे बढ़ने वाले हैं अपने मेन कोर टॉपिक की तरफ, जो कि है मनी। मनी के बारे में समझेंगे, मीनिंग ऑफ मनी यहाँ पे क्लियरली हमें समझना है, ठीक है भाई। चलो देखो, मनी बेसिकली होता क्या है? कहोगे सर मनी तो पैसा होता है, पैसा होता है यार, ये वो तो मालूम है, लेकिन तुम्हें यहाँ पे मैक्रो इकोनॉमिक्स के टर्म्स में भी तो एग्जाम्स में एक्सप्लेन करना होगा। कहोगे यार एमसीक्यू बेस्ड है, ठीक है मान रहा हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पे सबसे पहले हमें जानना होगा कि व्हाट इज पैसा। पैसा is generally medium of exchange कह सकते हो ना, जिसके थ्रू तुम एक्सचेंज करते हो। मुझे ये लॉजिटेक का माउस खरीदना है, क्या मैं उसे बोलूँगा कि यार आओ आ, मेरे बाइक का एक पार्ट लेके चला जाओ, या मेरे बाइक का तुम हेलमेट लेकर चला जाओ, चले जाओ, और उसके बदले तुम मुझे ये माउस दे दो। क्या पॉसिबल है? गुड्स के बदले ये तो कहोगे कि भाई आप बार्टर एक्सचेंज में लेकर जा रहे हो, तो नहीं। अभी के सिनेरियो में क्या काम करता है, पैसा काम करता है। अगर मुझे ये माउस चाहिए तो मैं इसके बदले जो भी इसकी वैल्यू होगी, जो भी इसकी प्राइस होगी, बारह सौ, तेरह सौ जो भी होगी मैं वो पे करूँगा। तो that is money. Anything which is generally acceptable as a medium of exchange. अगर मैं शॉप वाले को, दुकान वाले को पैसे दे रहा हूँ इस माउस के बदले बारह सौ दे रहा हूँ, तो वो इनकार नहीं करेगा उस पैसे को एक्सेप्ट करने से। उसे वो पैसे को एक्सेप्ट करना होगा as a legal tender of money, क्योंकि वो लीगली गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज्ड है कि उसे कोई एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता उस पैसे को। तो मनी क्या है? Anything which is generally used as a medium of exchange, measure of a value. Exchange के लिए तो मीडियम की तरह वो काम करेगा ही, किसी भी प्रोडक्ट के वैल्यू को मेजर करने का भी तरीका है वो। स्टोर वेल्थ को तुम स्टोर कर सकते हो, और स्टैंडर्ड होता है डिफर्ड पेमेंट का, इट मींस फ्यूचर पेमेंट का। फिलहाल के लिए क्रेडिट पे ले लिया, फ्यूचर में तुम उसे रीपे कर दोगे, दैट इज डिफर्ड पेमेंट। इसके अंदर सारे टाइप्स के मनी आ जाते हैं, जैसे कॉइन्स हो गए, पेपर नोट्स हो गए, चेक्स हो गए, डिजिटल मनी, प्लास्टिक मनी, ये सारी चीजें आ जाती हैं। और इसके इसके थ्रू हम लोग कुछ भी खरीद सकते हैं और ये लीगली एक्सेप्ट होता है। तो इसके कुछ फंक्शंस होते हैं, जैसे प्राइमरी फंक्शन और सेकेंडरी फंक्शन, इस पे चर्चा करेंगे। देखना जरा प्राइमरी फंक्शन में क्या है और सेकेंडरी फंक्शन में क्या है, इसे समझते हैं यहाँ पे हम लोग। कहोगे यार इधर क्यों देख रहे हो, तो यार स्क्रीन मेरे सामने है, यहाँ पे लैपटॉप है, भले ही तुम्हें यहाँ पे विजिबल हो रहा हो, तो मैं यहाँ देखता हूँ और कैमरा मेरे इधर है। चलो फंक्शंस ऑफ मनी की अगर बात करें तो प्राइमरी फंक्शन सबसे फर्स्ट हो जाता है और दूसरा फंक्शन हो जाता है हमारा सेकेंडरी फंक्शन। प्राइमरी फंक्शन को अगर मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूं, that is medium of exchange and second one is the measure of value. और सेकेंडरी फंक्शन की बात की जाए तो that is store of value and the second one is the standard of deferred payment. तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज कैसे है? अगर मुझे, जैसे मैंने तुम्हें एग्जांपल दिया, मुझे एक माउस खरीदना है तो मैं उसके बदले पैसे पे करूंगा और ये उसके वैल्यू को बता रहा है कि यार उसके वैल्यू, उसकी वैल्यू कितनी है, बारह सौ रुपये उसकी वैल्यू है, ठीक है। तो that is primary function. Store secondary क्या बताया मैंने तुम्हें, स्टोर ऑफ वैल्यू। मैं स्टोर कर सकता हूँ पैसे को, मैंने अभी पाँच सौ रुपये अपने अकाउंट में डाल दिए, क्या वो पाँच सौ रुपये सड़ जाएंगे? The answer is no. और उस पर मुझे बैंक की तरफ से इंटरेस्ट मिलेगा। स्टैंडर्ड ऑफ डिफर्ड पेमेंट, मान लो मैंने अभी क्रेडिट पे सामान ले रखा है तो मैं फ्यूचर में उसे पे करूंगा, that is standard of deferred payment. एक एक चीज समझते हैं यहाँ पे। Medium of exchange, money when used as a medium of exchange, ये हमें मदद करता है एलिमिनेट करने में किस चीज को, लिमिटेशन ऑफ बार्टर के। जो बार्टर में हमने देखा lack of double coincidence of want, difficulty in storing of wealth, तो इन सारे लिमिटेशंस को रिमूव करने में हमें मदद करता है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। क्या यहाँ पे अगर तुम्हें, मैं माउस तुमसे खरीद रहा हूं, तुम्हें पैसे दे रहा हूं, क्या यहाँ पे तुम्हारा कोइंसिडेंस ऑफ वांट आ रहा है? बिल्कुल यार, तुम सेटिस्फाई हो रहे हो, तुम्हें पैसे मिल रहे हैं इसके बदले। अब इसी माउस के बदले मैं तुम्हें एक पेन देकर चला जाता, हो सकता है कि तुम्हारे वांट सेटिस्फाई नहीं होते, वहां पे लैक हो जाता। तो बार्टर के लिमिटेशन को कौन एलिमिनेट करता है? Medium of exchange, that is money. Individual can exchange their goods and services for money and then can use this money to buy other goods and services according to their needs and convenience. समझ गए इस बात को?
दूसरा आता है measurement of value. Another important function of money that it serve as a common measure of value. मतलब अगर किसी माउस की बारह सौ रुपया है तो वो बारह सौ उसकी क्या है, वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है। मार्केट में अगर तुम्हें एक आ, कह लो पनीर रोल मिल रहा है नाइन्टी रुपीज़ का, दैट इज़ पनीर रोल की वैल्यू क्या है, नाइन्टी रुपीज़ है। अगर तुम्हें एक डोमिनोज का एक पिज़्ज़ा, मान लो पेपी पनीर तुम्हें अगर ढाई सौ रुपये का मिल रहा है, that is two fifty is the value of peppy paneer pizza. तो ये क्या है, वैल्यू को मेजर कर रहा है यहाँ पे। सेकेंडरी फंक्शन की बात करूँ तो basis of deferred payment. Deferred payment का बेसिस कैसे है? अभी के टाइम में जो भी बिजनेस हो रहे हैं, बड़े बड़े बिजनेस किए जा रहे हैं, बड़े बड़े ट्रेड किए जा रहे हैं, वो क्रेडिट बेसिस पे हो रहे हैं। इमीडिएट कैश पेमेंट अभी के टाइम पे नहीं हो रहा है, ये चीज़ तुम्हें भी पता है। तो उसके लिए एक सिस्टम है दैट इज मनी, वो काम कर रहा है। तो credit has become the life and blood of a modern capitalist economy in millions of transaction. जहां पे इंस्टेंट पेमेंट्स नहीं होते हैं वहां पे क्रेडिट होते हैं। तो यहाँ पे डेटर्स प्रॉमिस करते हैं कि वो एक फ्यूचर डेट पे उस अमाउंट को पे कर देंगे। तो इस सिचुएशन में जो मनी होता है वो एक्ट करता है जो स्टैंडर्ड। क्या स्टैंडर्ड करता है? एक्ट एक्ट करता है स्टैंडर्ड की तरह। किसके लिए? डिफर्ड पेमेंट के लिए, मींस फ्यूचर पेमेंट के लिए मनी यहाँ पे एक स्टैंडर्ड की तरह काम करता है। और स्टोर ऑफ वैल्यू का इतना क्या मतलब है कि ये एक हमारा एसेट फंक्शन हो जाता है और ट्रांसफर हम कर सकते हैं परचेजिंग पावर को। यहाँ पे पाँच सौ रुपये मैं तुम्हें दे दूंगा तो तुम्हारे पास अधिकार आ जाएगा कि तुम उस पाँच सौ रुपये की चीज़ को खरीद सकते हो। यहाँ पे मैंने क्या किया, अपने परचेजिंग पावर को तुम्हारे पास ट्रांसफर कर दिया। तो ये क्या हो गए, किस फंक्शन, किसके, मनी के। समझ गए? I hope चीज़ें तुम्हें यहाँ तक क्लियर हुई होंगी। मैं कोशिश कर रहा हूँ बहुत ही आसान भाषा में चीज़ों को समझाऊँ और ऐसा नहीं कि मैं फटाफट करवाता जा रहा हूँ, बड़े ही आराम से मैं चीज़ों को करवा रहा हूँ। अगर तुम्हारे कोई डाउट्स रह जाते हैं तो यार तुम यहाँ पे पूछ लिया करो मेरे से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ मनी। मनी के कुछ बेसिक टाइप्स दे रखे हैं, जैसे फर्स्ट है limited legal tender money, second one is unlimited legal tender money, third one is full bodied, fourth one is representative full bodied and the fifth one is credit money. Legal tender money की अगर मैं बात करूं, money which can be used legally, use to make payments for some obliged debt is known as legal tender money. मतलब जिसको एक्सेप्ट करने से कोई भी इनकार ना करे, that is legal tender money. अब इसी लीगल टेंडर मनी के कुछ प्रकार हैं, जैसे कि टाइप्स हैं, पांच टाइप यहाँ पे दे रखे हैं। सबसे फर्स्ट है limited legal tender money. It is that form of a legal tender money जिसका कि इस्तेमाल होता है पेमेंट करने में, किसके, डेट्स का payment up to a certain amount. जैसे कॉइन्स का इस्तेमाल तुमने कर लिया।
अनलिमिटेड लीगल कॉइन से वैसा तो नहीं ना दो दो लाख, दस दस लाख, पचास पचास लाख का लोन तुम पे कर दोगे, ऐसा तो होगा नहीं। कुछ एक लिमिट तक ही तुम कॉइन्स का इस्तेमाल करोगे। अनलिमिटेड लीगल टेंडर की बात मैं करूँ तो that form of a legal money which can be use to make payment of debt up to any amount. यहाँ पे एनी अमाउंट है, यहाँ पे सर्टन अमाउंट है, तो सर्टन जहाँ पे आ जाए that is limited legal. दस लाख के लोन अमाउंट को तुम सिक्के से पे नहीं कर सकते हो, लेकिन दस लाख के लोन अमाउंट को तुम चाहो तो करोड़ों तक नोट से पे कर सकते हो, पेपर नोट से तुम पे कर सकते हो। समझ गए दोनों के बीच का डिफरेंस। फुल बॉडीड की अगर मैं बात करूं तो it is that form of money in which face value जो होती है वो इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर होती है। इट मींस इंट्रिंसिक वैल्यू की मतलब, मतलब क्या है, जिस चीज से वो मट-, जिस मटेरियल से वो बना हो, that is अगर एक कॉइन सिल्वर से बन रहा है तो सिल्वर उसकी क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू है। तो दैट मनी जिसका कि फेस वैल्यू, फेस वैल्यू उसके इंट्रिंसिक वैल्यू के इक्वल हो जाए, उसको नाम देते हैं फुल बॉडीड मनी। समझ गए। अगर बात करूं रिप्रेजेंटेटिव फुल बॉडीड मनी की, तो which intrinsic value, intrinsic value उसकी कम होगी उसकी फेस वैल्यू से, ठीक है, इंट्रिंसिक वैल्यू कम होगी तो commodity value money is less than the money value. Paper notes, paper notes कितना, कागज का नोट का वैल्यू तो कम ही होगा ना उसके फेस वैल्यू से। मान लो सौ रुपये का नोट है तो सौ रुपये का जो नोट है ये इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी ना जिस पेपर से वो बना है। पेपर कितने का आएगा, कितने का ही पेपर आएगा। यही मान लो अगर सौ रुपये का कॉइन है, हो सकता है कि, अ, उसका जो कॉइन जिस मटेरियल से बना हो, हो सकता है उससे ज़्यादा हो या इक्वल हो। इक्वल होता है तो that is full bodied money. तो रिप्रेजेंटेटिव क्या है, जहां पे इंट्रिंसिक वैल्यू कम हो उसके फेस वैल्यू से। और क्रेडिट मनी क्या होता है ये तो मुझे तुम्हें समझाने की जरूरत है नहीं, ये तुम जानते ही हो, पढ़ लेना इसे। चलो अब यहाँ पे देख लेते हैं monetary system in India. In India monetary authority कौन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसे हम सेंट्रल बैंक भी बोलते हैं, सेंट्रल अथॉरिटी भी तुम बोल सकते हो। पेपर करेंसी स्टैंडर्ड यहाँ पे फॉलो की जाती है हमारे भारत में। कॉइन्स को यहाँ पे लिमिटेड लीगल टेंडर माना गया है। आरबीआई के पास सोल मोनोपोली है कि वो करेंसी भारत में इशू करेगी और कोई भी बैंक इशू नहीं कर सकती है। एक रुपए के नोट को, एक रुपए के कॉइन्स को और नोट्स को कौन इशू करती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, क्वेश्चन निकल सकता है। और इंडिया फॉलो करती है मिनिमम रिजर्व सिस्टम को फॉर इशूइंग नोट्स, ध्यान रखना पूछा जा सकता है। और अगर इंपॉर्टेंट बात की मैं बात करूं तो इट मींस दैट आरबीआई को यहां पे मिनिमम 200 करोड़ के गोल्ड और फॉरेन एक्सचेंज रखने होते हैं वर्ल्ड बैंक में for issuing coins and note. क्यों रखने होते हैं? Just for backup.
ठीक है, समझ गए इस बात को। India minimum reserve system follow करती है नोट्स इशू करने के लिए, और उन नोट्स को इशू करने के लिए आरबीआई को वर्ल्ड बैंक के पास 200 करोड़ के गोल्ड्स और फॉरेन एक्सचेंज रखने होते, तब जाकर वो नोट्स इशू कर पाती है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लर्न कर लेना, समझ गए। अच्छा, आज के वीडियो का लास्ट टॉपिक यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, दैट इज मनी सप्लाई। समझेंगे कि मनी सप्लाई कैसे वर्क करता है, एक्चुअल में मनी सप्लाई होता क्या है। सबसे पहले तुम ये जान लो, पूरे इकोनॉमी में, अपने भारत की पूरी इकोनॉमी में जितने भी पैसे लोगों के पास अभी इस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे हैं, दैट इज मनी सप्लाई। तुम्हारे पास कितने पैसे रखे हुए, मेरे पास कितने पैसे रखे हुए, अपने पड़ोस वाले के पास कितने पैसे, अपने मोहल्ले वाले के कितने पास पैसे, अपने सोसाइटी, अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने स्टेट, अपने कंट्री में कितने पैसे हैं, टोटल पैसे की जब बात आती है दैट इज मनी सप्लाई। तो money supply refers to the total money held by the public at a particular point of time in an economy is money supply. इसके अंदर क्या-क्या चीजें आ जाती हैं, तो it includes money only held by the public, not by the government और बैंकिंग सिस्टम। आम जनता के पास कितना है, पब्लिक का यहाँ कोई मैटर नहीं होता है। मनी सप्लाई क्या है, एक स्टॉक कंसेप्ट है, ये चीज याद रख लेना, फ्लो कंसेप्ट नहीं है। नेशनल इनकम में स्टॉक और फ्लो के बीच मैंने प्रॉपर तुम्हें डिफरेंस बता रखा है, समझ गए इस बात को, समझे या नहीं। मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर टोटल हमें चार मेजर्स पढ़ने हैं। सबसे first M one, the second one is M two and the third one is M three and the fourth one is M four. इन चारों मेजर्स को हम लोग समझेंगे और इसके कुछ की पॉइंटर्स निकल कर एग्जाम्स में आ सकते हैं, उसको हम लोग क्लियर करते हुए चलेंगे। सो स्टार्ट करें मनी सप्लाई में। सबसे फर्स्ट है measure one, that is M one. इसको फर्स्ट और बेसिक मेजर बोला जाता है। इसके अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं सबसे पहले ये सुनना। करेंसी एंड कॉइन्स जो भी आम जनता के पास हो, that is currency and coins with the public, first ये सिचुएशन हो जाता है। Second one is demand deposit with the commercial bank. Commercial bank के पास जो भी डिमांड डिपॉजिट हो that is DD. And other deposits with RBI. RBI के पास जो भी अन्य प्रकार के डिपॉजिट्स होंगे वो चीजें इसमें आ जाती हैं। क्या क्या मैंने बोला रिपीट करना मेरे साथ एक बार। Currencies and coins with the public, second one is demand deposits with the commercial bank and the third one is other deposits with the RBI. एक बार और रिपीट करते हैं, currencies and coins held with the public, second one is demand deposit with the commercial bank and third one is the other deposits with the RBI. तो इन तीन चीजों से मिलकर क्या बनता है, एम वन। ठीक है, चलो आगे अगर मैं समझाऊं तुम्हें that is M two. M two को एक इंपॉर्टेंट नाम भी तुम दे सकते हो या एक इंपॉर्टेंट, uh, टर्म असाइन कर सकते हो, दैट इज ब्रॉड कंसेप्ट या फिर ब्रॉडर कंसेप्ट। एग्जाम्स में क्वेश्चन निकल कर आ सकते हैं, एम टू ब्रॉड कंसेप्ट होता है, ये चीज याद रख लेना। It is a broader concept of money supply M one के कंपैरिजन में। इसके अंदर सेविंग डिपॉजिट्स जो पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक के पास होते हैं वो भी आ जाते हैं। एम वन तो पूरा का पूरा आएगा ही, प्लस क्या एक टर्म तुम्हें याद कर लेना है, saving deposits with the post office saving bank, saving deposit with the post office saving deposit bank, saving deposits with the post office saving. मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हो सकता है तुम्हारे लिए नया हो ये चीज, तो कहीं ना कहीं दिमाग में डालने में दिक्कत। तो M two is equals to M one plus saving deposit with the post office saving bank. समझ गए इस चीज को। थर्ड अगर मैं बताऊं M three, that is M one तो इसके अंदर आएगा ही, और इसके साथ क्या क्या आ जाएगा, net time deposits, net time deposits याद कर लेना। और last one is our M four, it includes total deposits with the post office saving bank in addition to M three measure of money supply. M three तुमने ले लिया, प्लस में ऐड कर देना टोटल डिपॉजिट जो पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक के पास है। समझ गए। अब कुछ और इंपॉर्टेंट बात है, जैसे एम वन जो होता है ये most liquid form of money होता है और M four is least liquid. M one M two को नैरो कंसेप्ट माना गया है एंड मनी वहीं पे एम थ्री और एम फोर ब्रॉडर कंसेप्ट में आ जाता है। भले ही एम टू एम वन से ब्रॉड है, लेकिन overall M one M two narrow में आएगा, एम थ्री एम फोर किस में आता है, ब्रॉड में आ जाता है। समझ गए इस बात को। तुम्हारे लिए आज का होमवर्क क्या रहेगा, होमवर्क तो दूंगा यार, that is high powered money. इस टॉपिक को कवर अप कर लेना, नेक्स्ट लेक्चर में मैं करवाऊंगा बैंकिंग जैसे टॉपिक को। समझ गए मेरी बातों को। तो एंड करते हैं अपने आज के सेशन को। अगर तुम्हारे कोई भी डाउट्स रह गए आज के सेशन को लेकर तो पूछ लेना यार, नंबर यहाँ पे मैंने दे रखा है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.